दोस्तों आज मैं आप सभी के साथ आसाम में खाये जाने वली बहुत ही टेस्टी साग की रेस्पी शेयर कर रहे हूं हम आए हैं आसाम की ही एक सब्जी मंडी में यह कद्दू के आप देख सकते हैं दंठल है इनकी यहां पर भी साग यह सब्जी टैप पर कुछ बनता है इसकी पूरी के माइब अजय मतलब अगे थिए डंठल इसकी पूरी की पूरी सब्जी बनती है पत्ता भी ऐसे पत्ते को कुछी कुची काटना है पत्ते को साथ की तरीके से इसी तरीके से सारा काटना है देखे छोटा सा कद्दू लेकर ये भी कट जाएगा तो यहां पर सारी की सारी सब्जी हमने अच्छे से काट के धो लिए है अब चलिए बनाना सीखते हैं इसका साग यहां पर ये सबसी भात यानि की चावल के साथ बहुत जादा खाई जाती है और ये खाने में बहुत जादा टेस्टी होती है तो सबसे पहले इसमें सर्सु का तेल थोड़ा जाता है मैंने करीबं 3-4 डेबल स्कून के जितना लिया है इसमें जाएगा सर्सु के दाने का तड़का राई फ्राइग यह है लसन और हरी मिर्ची धेर सारी इसमें जाती है जब सर्ट्व के दाने चटकने लगे उस टाइम पे यह लसन और हम मिर्ची आल देंगे थोड़ा के पीखा ही बनता है यह जो लसन है थोड़ा भ्रावन होना शुरू हो गया है बिल्लुल भ्रावन नहीं हो है इस ताइम के हम डाल देंगे एक या फिर आपको जितना भी आलू पसंदो साथ में उतना तो यहां पर मैं कच्छे आलू का समाल कर दियूं पत्रे-पत्रे साइसेज में आप रहे तो उबाल के भी डाल सकते हैं इस ताइम पर फ्लेम को थोड़ा से में बढ़ा रहे हैं आलो अगर पच्छे वे थोड़ा सा उनको ब्राउन कर ले इस साग में दोस्तो तेल थोड़ा सा जादा इसकमाल होता है क्योंती एक तरीके से जसे प्राइब वेजिके बुस होती है उससे तरीके से इस साग बनता है एकदम ढ़क के गला के पकाया नहीं जाता इक प्रेंच पना होना चरीए थोड़ा सम पालवा ठोगाऊ द खाड़ा से मेहर गूंता है अब इस तीम से ओम डालेंगे थोड़ा सा हाली जादा ही एक थोधा थाउटा चंममच के साथ और इसी के साथ होड़ी सा लागे थे चौथा फोड़ा के места कलुए है कि अधिया कि बहुत पकाना नहीं था पिशा था कि अधिया था क्या वह सब्ट हो जब अधां पूराइन तरह भी दालत कि नदें है गद्ट हम पुर्णेम बाद्से एक verbs, अपिन के ऊप्नीम टुपनों के पीड़ों के फिर एक प्रप्से एक प्रॉएंग इन एक उन्ति कि प्रख्से, इन्मेशें ट्रॉणिर लोग्से एक टोग की नखनानी छाहिएंग इस फिले फिले रंते हैं एक गलते नहीं है जब इसमें गंजयां भी यूजी है लेकिन इखाने के छॉप होते हैं अब कबची का रैट स्टेंच नहीं है इसले है इसी दान्स टाल रहेंगे नमक नो यस जो आँए अभी आंच चार्च को थोड़ा बीमा घर्चे को हम खुला घरचे ठोड़ेंगे दो कि दोचे तीमेड के लिए यह साल घरख के नहीं पताया जाता है अभी इसमें थोड़ा साब करेंश बना होता है यह रहां तो पांच को मैंने कर दिया है जोड़ा दीमा इसके पहले रेजी था इसको फोर देंगे 2-3 मिट के लिए फिर चलाएंगे फिर 2-3 मिट फोर देंगे 5-7 मिट में ये साथ हो जाएगा तो पांच से 10 मिनिट के लिए मैंने मीडियम लो फ्लेम पे इसे बार बार चलाते हुए हर दरफ से पकाया है ताकि डंडिया भी अच्छे से पक जाए हाला कि इसके रेशे हमने निकाल दीन है बिल्कुल जिब ऐसा दिखने लगे न एकदम जिसे स्ट्री फ्राइब वेजिट इसके लिए में चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले मैं मिलती हूँ नेक्स टाइम एक नहीं रेस्पी के साथ तब तक के लिए देख क्या बाबाए